आप सभी को मेरा नमस्कार। शोध आलेख माला में आपका स्वागत है। साथियों, शोध आलेख माला की इस श्रृंखला में आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ चौथा शोध आलेख, जिसका शीर्षक है जातिगत जनगणना और भारतीय राजनीति, निहितार्थ एवं चुनौतियाँ, bahujan साहित्य लेखक सामोता की कलम से। साथियों, social science explorer is journal of social sciences research centre SSRC volume 14 2023, a peer reviewed national journal ISSN 09761969 और ये पब्लिश होता है social science research centre university of Rajasthan. साथियों, ये एक पुराना जर्नल है जो राजस्थान विश्वविद्यालय के प्रतिष्ठित सोशल साइंस रिसर्च सेंटर से प्रकाशित किया जाता है। प्रत्येक वर्ष इस जर्नल का प्रकाशन होता है और इस बार इस जर्नल में आपके लिए मैं लेकर आया हूँ एक बहुत ही बहुत ही गंभीर प्रकृति का आलेख जो विशेष रूप से भारतीय bahujan समाज के लिए और बहुसंख्यक समाज के लिए एक विशेष प्रेरणा और चेतना का आधार होगा। जातिगत जनगणना और भारतीय राजनीति, निहितार्थ एवं चुनौतियां, आइए इस पर विस्तार से बातचीत करते हैं। जातिगत जनगणना और भारतीय राजनीति, निहितार्थ एवं चुनौतियां, शोध सारांश। यह सर्वज्ञात तथ्य है कि जाति भारत में व्यक्ति की पहचान का आधार मानी जाती है। भारत एक जाति प्रधान देश है। बाबा साहेब ambedkar ने भले ही जाति का समूल नाश 1936 नामक आलेख में इसके अंत की वकालत की है, लेकिन वर्तमान में जाति व्यवस्था भारत में नासूर बन चुकी है। पिछले छह माह में राजस्थान में आयोजित विविध जातीय सम्मेलन इसके प्रत्यक्ष गवाह हैं। भारत में व्यक्ति की योग्यता का आकलन उसकी जाति से किया जाता है, अर्थात जाति भारतीयों की मूलभूत पहचान है। यद्यपि वैज्ञानिक रूप से योग्यता व जाति का कोई संबंध नहीं है, लेकिन जिस देश में चंद्रयान मिशन प्रक्षेपण को श्रीफल के साथ जोड़कर देखा जाता हो, वहां मानवीय व्यवहार में वैज्ञानिक दृष्टिकोण की उम्मीद करना बेमानी है। जहां तक सभी जातियों की जातिगत जनगणना का सवाल है तो वह ब्रिटिश भारत में अंतिम बार 1931 में संपन्न हुई थी, परंतु इसका श्रेय लेने के सच्चे हकदार अंग्रेज नहीं अपितु जाति आधारित वैदिक या ब्राह्मण धर्म के पैरोकार हैं, जिन्होंने ही भारत में वर्ण धर्म सामाजिक पद सोपान इस रचना को ईजाद किया और अपने निहित स्वार्थ की पूर्ति हेतु अंग्रेजों से मिली भगत कर इसे वैधानिक सांचे में परिवर्तित किया, जिसे आजकल hindu सोशल ऑर्डर, hindu सामाजिक व्यवस्था या hindu परंपरा व संस्कृति कहा जाता है।
जातिगत जनगणना भारतीय राजनीति में केंद्रीय बिंदु कैसे बनी, ये कुछ शोध के प्रश्न हैं जो यहाँ मैंने शामिल किए हैं। इसकी अपनी सामाजिक न्याय की एक लंबी कहानी है। फिलहाल राजनीतिक पटल पर वार्ड पंच से राष्ट्रपति तक, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उसकी मंत्री परिषद के गठन, प्रधानमंत्री कार्यालय की संरचना, यानी उसमें जो ऑफिसर हैं वो एक जाति विशेष के हैं, पीएमओ प्राइम मिनिस्टर ऑफिसर उसको कहा जाता है। राजनीतिक दलों के मुखिया, टिकटों का वितरण, भारत व राज्य सरकारों के अधीन तमाम निर्णयकारी नौकरशाही संगठनों के मुखिया यानी कि चीफ सेक्रेटरी, जैसे कि राजस्थान में सीएम भजनलाल शर्मा, उप चीफ सेक्रेटरी सुधांशु पंत उर्फ शर्मा, शैक्षणिक संस्थानों के निर्णायक मुखिया जैसे आरपीएससी के चेयरमैन, तमाम तरह के बोर्ड कार्यालयों, क्षेत्रीय कार्यालयों के मुखिया सदस्य, शिक्षा सामग्री यानी जो पढ़ाया जाता है वो ब्राह्मण साहित्य, सब कुछ जाति के दायरे में आ चुका है। जातिगत जनगणना एवं राजनीति में क्या संबंध है, जातिगत जनगणना क्यों आवश्यक है, इसके समक्ष क्या चुनौतियां हैं, इन्हीं अनुसंधान सवालों के तार्किक एवं वैज्ञानिक जवाब खोजने का प्रयास इस आलेख में किया गया है। साथियों, ये आलेख bahujan शोधार्थियों के लिए एक प्रेरणा है। संकेताक्षर हैं जाति लाभांश, जाति जनगणना, राजनीति, हिंदू, सामाजिक पद सोपान, पिछड़े। शोध विस्तार। साथियों, ये 2023 में जो सम्मेलन हुए उन्हीं पर आधारित एक समसामयिक कंटेम्प्रेरी रिसर्च आर्टिकल है। 5 मार्च 2023 टाइम्स ऑफ इंडिया से 23 जुलाई 2023 लाइव hindustan तक राजस्थान प्रदेश में आयोजित विविध जातीय सम्मेलनों ने एक बार फिर से जाति को भारतीय राजनीति के मुख्य पटल पर खुलकर प्रदर्शित किया है, यानी कि उसको सबके सामने राजस्थान पत्रिका और तमाम तरह के न्यूज़पेपर्स के माध्यम से, जिन न्यूज़पेपर्स के ऑनर फिस बॉर्न हैं, उनके द्वारा इसे जबरदस्त प्रचार प्रचारित प्रसारित किया गया है। लगभग सभी जातियों ने अपने सम्मेलनों का आयोजन किया है। भारत में जाति एवं राजनीति का संबंध बैल व गाड़ी जैसा है। इसमें राजनीति गाड़ी है तो जाति बैल की भूमिका में है। गाड़ीवान यानी कि राजनीतिक दल इस गाड़ी के चालक की भूमिका निभाते हैं। बैलगाड़ी के लिए बैल व गाड़ी दोनों का होना अनिवार्य शर्त है। जाति रूपी बैलों की विविध उच्च व निम्न श्रेणियां होती हैं। इस तरह से भारतीय राजनीति भी जाति के बिना अधूरी है। यह संबंध उस समय इतना प्रासंगिक इतना प्रासंगिक बन गया है क्योंकि 2021 की जनगणना में महाराष्ट्र सरकार द्वारा अन्य पिछड़े वर्ग की सामाजिक आर्थिक जनगणना करने के लिए संघ सरकार को निर्देशित करने के लिए दायर की गई याचिका के जवाब में संघ या केंद्र सरकार ने, यानी बीजेपी और आरएसएस सरकार ने 23 सितंबर 2021 को सर्वोच्च न्यायालय में यह हल्फनामा या शपथ पत्र पेश किया है कि अनुसूचित जाति व जनजाति की नियमित जनगणना के अलावा अन्य पिछड़े वर्ग की जाति जनगणना करना प्रशासनिक रूप से कठिन एवं बोझिल है। द hindu से उसको लिया गया है। तो ये राइट विंग फोर्सेज और आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी, जिसको भारतीय न कह के बीजेपी जिसको कहा जाता है, Brahmin Baniya Jan party, it is the exact title of this party, for this party, प्रशासनिक रूप से कठिन एवं बोझिल बताया गया है। इसी के साथ केंद्र सरकार ने सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना 2011 के आंकड़ों को भी त्रुटिपूर्ण बताकर सार्वजनिक करने से इनकार कर दिया है और इसे नीतिगत निर्णय बताते हुए न्यायपालिका को सरकार को निर्देशित नहीं करने की बात भी कही गई है। इसके बाद समसामयिक भारतीय राजनीति में जाति जनगणना को लेकर पूरे भारत में राजनीतिक लहर बेलगाम होकर हिलोरे भर रही है। यही कारण है कि अनेक राज्य सरकारों ने अपने स्तर पर एसईसीसी के माध्यम से जातिगत आंकड़े जुटाने के निर्णय किए हैं। इन सब में नीतीश कुमार indian एक्सप्रेस से के नेतृत्व में बिहार राज्य सरकार सबसे आगे है। ज्ञातव्य है कि ब्रिटिश भारत में आज से लगभग 100 वर्ष पूर्व 1931 में समग्र रूप से सभी जातियों के लिए जाति आधारित अंतिम जनगणना हुई। यह भी गौर करने लायक तथ्य है कि केवल अनुसूचित जाति व जनजाति के लिए जातिगत जनगणना इसके बाद भी जारी है, लेकिन अन्य पिछड़ी जातियों के लिए नहीं। भारतीय राजनीति में जाति का क्या महत्व है? प्रोफेसर रजनी कोठारी ने अपनी रचना caste in Indian politics 1970 के अंतर्गत जाति व राजनीति के गठबंधन को बखूबी बयां किया है। इन सब में महत्वपूर्ण बात यह है कि जाति भारत में केवल राजनीतिक महत्व ही नहीं रखती, अपितु इससे भी ज़्यादा वह ऐतिहासिक काल से लेकर आज तक धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक महत्व रखती है, यानी जाति का शिक्षा में महत्व भी है। अनुसंधान का सवाल यह है कि जाति की जनगणना क्यों की जानी चाहिए? केंद्र सरकार पिछड़ी जातियों के लिए जातीय जनगणना क्यों नहीं कराना चाहती है? या जो सामाजिक आर्थिक आंकड़ों के रूप में अन्य पिछड़े वर्ग के समुदाय या अन्य समुदाय की जानकारी 2011 की जनगणना के तहत दर्ज है, उसे क्यों सार्वजनिक नहीं कर रही है? कुछ राज्य सरकारें एवं राजनीतिक दल सामाजिक न्याय के लिए जातिगत जनगणना क्यों चाहते हैं और अन्य क्यों नहीं चाहते हैं? इस जनगणना से भारत के राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक व आर्थिक परिदृश्य पर क्या प्रभाव होंगे? इन्हीं प्रश्नों पर विमर्श इस आलेख का मुख्य ध्येय है। जातिवार जनगणना व भारतीय राजनीति के निहितार्थ व चुनौतियों का विवेचन इस प्रकार है। नंबर एक, सामाजिक न्याय, जातिगत जनगणना और भारतीय राजनीति का ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य जानते हैं। यह भारतीय इतिहास की सबसे दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है कि वैदिक सभ्यता के पैरोकारों ने ऐसी वर्ण धर्म प्रणाली को अपने निहित स्वार्थ की खातिर निर्मित किया जिसने आगे चलकर जाति आधारित असमानता व अन्याय की शोषणकारी हिंदू सामाजिक व्यवस्था को जन्म दिया है। जाति आधारित भेदभाव की सभ्यता का इतिहास ब्राह्मण धर्म की प्राचीनतम साहित्य वेदों से जुड़ा है। सबसे पुराने वेद ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त के उन्नीसवें मंत्र में चार वर्णों का पहली बार उल्लेख किया गया है।
व्यवसाय आधारित ये प्रणाली आगे चलकर जन्म आधारित सामाजिक पद सोपानी व्यवस्था में रूपांतरित हो गई और अब जाति जन्म से तय होती है। ब्राह्मणवाद एवं बुद्ध धर्म के बीच चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के वैचारिक संघर्ष के बाद ये प्रभावी होती चली गई। तब से लेकर अब तक भारत में व्यक्तियों और समुदायों की पहचान के आधारभूत घटक के रूप में जाति महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। स्वतंत्र भारत के विभिन्न जाति आधारित सामाजिक समूहों ने अक्सर राजनीतिक प्रतिनिधित्व और सामाजिक न्याय की मांग के लिए खुद को संगठित किया है। इससे विशिष्ट जाति समूह के हितों की पैरवी करने के लिए जाति आधारित राजनीतिक दलों और आंदोलनों का उदय हुआ है। ये दल इन जातीय समूहों के द्वारा अन्याय, असमानता व शोषण के विरुद्ध किए गए ऐतिहासिक संघर्ष को अपने दावों के आधार के रूप में प्रस्तुत करते हैं। मैकडोनाल्ड पंचांट 1932 और उसके बाद पूना पैक्ट 1932 के तहत अनुसूचित जातियों को दिया गया प्रतिनिधित्व कहीं न कहीं दूर अन्य जाति समुदायों के प्रतिनिधित्व का भी रास्ता तैयार कर रहा था, जिसने आरक्षण के रूप में अपने हक को प्राप्त किया है। यहीं से सामाजिक न्याय के लिए जातिगत प्रतिनिधित्व एवं भारतीय राजनीति अपने ऐतिहासिक स्वरूप को नया आयाम प्रदान कर रही है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 340 के तहत पहले पिछड़े आयोग का गठन 29 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को किया गया, जिसने अपना प्रतिवेदन 30 मार्च 1955 को प्रस्तुत किया था, कर दिया था। काका कालेलकर आयोग उन्नीस सौ तिरपन भारत सरकार ने 1931 की जनगणना के आधार पर ही देश की आबादी की बावन फीसदी भाग अन्य पिछड़े वर्ग की दो हज़ार तीन सौ निन्यानवे जातियों के लिए प्रतिनिधित्व की सिफारिश की, परंतु इसे लंबे समय तक जाति व राजनीति के चलते लागू नहीं किया गया। अंग्रेजों के जाने के बाद कांग्रेस दल की छत्र छाया में सत्तासीन उच्च जाति हिंदुओं ने शूद्र वर्ण से संबंधित इस पिछड़े समुदाय को उसके हक से 40 वर्षों तक वंचित रखा। 20 दिसंबर 1978 को प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई ने मंडल आयोग के गठन की घोषणा की, जिसके बाद बीपी मंडल के नेतृत्व वाले छह सदस्यीय आयोग ने 1980 में अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत किया। 1990 के बाद अंततः इसे उन्नीस सौ तिरानवे में केवल सार्वजनिक नियोजन में 27 फीसदी आरक्षण के रूप में लागू किया गया। ज्ञात रहे कि मंडल आयोग की केवल एक सिफारिश स्वीकार की गई है। इसके विरोध में उच्च जाति हिंदू संगठनों ने देश भर में सार्वजनिक हिंसा व बर्बरता का नंगा नाच किया। साथियों, ये भी तथ्य ज्ञातव्य है कि काका कालेलकर जो ब्राह्मण थे, उन्होंने अनेक तरह की सिफारिशें और अनेक तरह की ऐसी अनुशंसाएं की जिसकी वजह से इस कमीशन की रिपोर्ट लागू नहीं हुई। इसका एकमात्र कारण था उनके खून में द्विजता होना, ट्विस्ट बॉर्न होना, इसलिए वो पिछड़े वर्ग का हित कदापि नहीं चाहते थे। ये ब्राह्मणवाद का सत्य है। इसके साथ साथ मंडल कमीशन के बाद जब हुआ तो ब्राह्मण धर्म के पैरोकारों ने, जिसको हम कहते हैं जहां सब जगह हिंसा और हथियार हमें दिखाई देते हैं, वो खुलकर सामने आए। आइए उन पर भी विचार करते हैं तथ्यात्मक प्रतिवेदन के रूप में।
बर्बरता का नंगा नाच किया, जिसे देखकर मानवता शर्मसार हो गई। वर्ष 2006 में मानव संसाधन विकास मंत्री अर्जुन सिंह के द्वारा शैक्षणिक संस्थानों में पिछड़े वर्ग के लिए आरक्षित सीटों को लागू करने की घोषणा के द्वारा मंडल आयोग की दूसरी सिफारिश लागू की गई। इसका भी जबरदस्त विरोध किया गया। मंडल आयोग की पूरी कहानी तो अभी अधूरी ही है। 1950 से 2019 तक आरक्षण के माध्यम से अनेकानेक समुदायों के लिए प्रतिनिधित्व सुनिश्चित किया जा रहा है, लेकिन हाल ही में सदैव आरक्षण का विरोध करने वाले तथाकथित उच्च जातीय हिंदू समाज के लिए भी गरीबी के नाम पर आर्थिक कमजोर वर्ग या ईडब्ल्यूएस यानी सुदामा कोटा, भिखमंगा कोटा या द्विज कोटा श्रेणी में 10 फीसदी आरक्षण को लागू कर दिया गया है। उच्च जाति हिंदू समुदाय के कुछ परिवारों के वंशवाद के रूप में संचालित सर्वोच्च न्यायपालिका की संवैधानिक पीठ ने भी इस आरक्षण को संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित आर्थिक न्याय का आधार मानकर वैधानिक करार दे दिया है। वही सर्वोच्च न्यायालय जिन्होंने अनेका अनेक मामलों में दुविधापूर्ण और परिवर्तनशील निर्णय दिए हैं, इस मामले में जहां संविधान की उद्देशिका को कभी न्यायिक वाद में संविधान का मुख्य भाग नहीं माना गया था, आज उसे आरक्षण का आधार बना दिया गया, क्योंकि यह केवल किसी विशिष्ट समुदाय से जुड़ा हुआ था। ये वही सर्वोच्च न्यायपालिका है जिसने प्रस्तावना को बेरूबाड़ी वाद 1950 से लेकर केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य से पहले तक न्यायिक वादों में संविधान का भी हिस्सा ही नहीं माना था और आज विविध विसंगतियों के साथ आरक्षण का आधार मान लिया है। ये वही न्यायपालिका है जिसने मिल्की बानो केस में तीन साल की बालिका की हत्या करने और मुस्लिम महिला के साथ दुष्कर्म करने के बावजूद ग्यारह अपराधियों को जो विशिष्ट जाति के होने के कारण, विशिष्ट उच्च जाति के होने के कारण बाइज्जत बरी किया और बाहर आने पर उनका फूल मालाओं से स्वागत किया गया। न केवल फूल मालाओं से स्वागत किया गया, अपितु उनका मुंह मीठा कराया गया। ये आज के hindustan की तथाकथित उच्च जाति समुदाय का सच है कि ये कितना बर्बर, पाशविक और वाहियात है कि अपराधियों का भी जेल से बाहर आने पर स्वागत करता है। तो फिर इस देश में जो आम आदमी है उसके लिए न्याय की उम्मीद करना बेमानी होगा। जहां तक सभी जातियों के लिए विगतवार जातिगत जनगणना की बात है तो ये अंतिम बार 1931 में हुई थी, लेकिन आदिवासी व दलित समुदाय की जातियों के लिए ये आगे भी जारी रही है। 1961 से सामान्य जनगणना में ही अनुसूचित जाति व जनजाति का प्रकोष्ठ या कॉलम नस्ल, आदिवासी या जाति के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया है। ये उन लोगों के लिए है जिनको सच नहीं पता, जो 2011 की जनगणना तक जारी है और आगे भी जारी रहने की संभावना है। इसका अभिप्राय है कि अनुसूचित जाति और जनजाति की जातिगत गणना तो सामान्य जनगणना के साथ ही प्रत्येक 10 वर्ष पर निरंतर हो रही है, फिर जातिगत जनगणना का सवाल ही क्यों उदित हुआ है? इन दो समुदायों के अलावा देश की आबादी का बड़ा तबका, जो संविधान से पहले शूद्र phule की भाषा में वर्ण के नाम से और अब अन्य पिछड़ा वर्ग के नाम से जाना जाता है, इस अन्य पिछड़ा वर्ग की गणना को लेकर ही विवाद शुरू हुआ है। नंबर दो, जाति आरक्षण और राजनीति। जाति आधारित आरक्षण की राजनीति जाति आरक्षण एवं राजनीति के अंतः संबंधों को बखूबी बयां करती है। जाति आधारित समुदाय रूपी आरक्षण की व्यवस्था या सामाजिक न्याय की व्यवस्था, जिसे सकारात्मक कार्रवाई या आरक्षित कोटा प्रणाली के रूप में भी जाना जाता है, उसने भारतीय राजनीति की दिशा एवं दशा को गहराई तक प्रभावित किया है। ऐतिहासिक रूप से हाशिए पर रही जातियों को मुख्य धारा में शामिल करने के लिए समुचित अवसरें पर्याप्त प्रतिनिधित्व की विशेष व्यवस्था के तहत आरक्षण को लागू किया गया है। इस कोटा प्रणाली के तहत वंचित समूहों के लिए राजनीतिक क्षेत्र में, सार्वजनिक नियोजन में और शैक्षणिक संस्थानों इत्यादि में निर्धारित फीसदी सीटें आरक्षित की जाती हैं। ज्ञातव्य हो कि अनुसूचित जातियों के लिए 21 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जारी आदेशानुसार सीधी भर्तियों में अनुसूचित जाति के लिए बारह पॉइंट पचास फीसदी एवं अन्य भर्तियों में सोलह पॉइंट छियासठ फीसदी निर्धारित था तथा 13 सितंबर 1950 के आदेशानुसार अनुसूचित जनजाति वर्ग के लिए पाँच फीसदी आरक्षण लागू किया गया। उन्नीस सौ इकसठ की जनगणना के आंकड़ों के आधार पर एससी व एसटी की जनसंख्या अर्थात चौदह पॉइंट छः चार व छः पॉइंट आठ जीरो फीसदी के अनुपात में से 25 मार्च 1970 के आदेश अनुसार सार्वजनिक नियोजन में आरक्षण को क्रम से 15 और सात पॉइंट पाँच जीरो फीसदी किया गया। अतः स्वतंत्र भारत में भी भारतीय संविधान के लागू होने के साथ ही अनुसूचित जातियों या एससी वर्ग और अनुसूचित जनजातियों एसटी वर्ग के लिए आरक्षण का प्रावधान लागू हुए। ज्ञात रहे कि ऐसे राजनीतिक आरक्षण के प्रावधान भारत शासन अधिनियम 1935 में भी अनुसूचित जाति एवं पिछड़े व आदिवासी क्षेत्र के रूप में विद्यमान थे। अर्थात 11 ब्रिटिश प्रांतों की विधायिकाओं में कुल निर्धारित पंद्रह सीटों में से एक सौ इक्यावन सीटें अनुसूचित जाति के लिए और 24 सीटें पिछड़े व आदिवासी क्षेत्रों के लिए के प्रतिनिधियों के लिए आरक्षित थी। सार्वजनिक नियोजन के साथ साथ राजनीतिक प्रतिनिधित्व के रूप में निर्वाचन क्षेत्र आरक्षित किए गए, जो कि उन्नीस सौ बावन में अनुसूचित जाति जनजाति के लिए क्रम से नब्बे व अड़तीस सीटें थी, जो सत्रहवीं लोकसभा में चौरासी व सैंतालीस अर्थात कुल एक सौ इकतीस लगभग चौबीस पॉइंट जीरो तीन फीसदी है। ज्ञात हो कि लोकसभा व राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाओं में एससी व एसटी के राजनीतिक प्रतिनिधित्व के लिए निर्धारित सूत्र संबंधित समुदाय की जनसंख्या डिवाइडेड बाय कुल जनसंख्या गुणा कुल निर्वाचित सीटें। इस तरह से आरक्षण की व्यवस्था में समय समय पर विधायिका ने बदलाव की है। अन्य पिछड़े वर्ग को उन्नीस सौ तिरानवे में, आर्थिक कमजोर वर्ग को 2019 में आरक्षण दिया गया है।
आरक्षण सर्वोच्च न्यायालय विविध राज्यों के उच्च न्यायालयों ने सम, के ने समय समय पर अपने हिसाब से अनेक विरोधाभासपूर्ण निर्णय दिए हैं, जिन्हें पूरी तरह से न्यायिक निर्णय नहीं कहा जा सकता है। ये आरोप केवल राजनीतिक दलों पर ही लगाया जाता है कि परिवारवाद या वंशवाद के शिकार हैं, परंतु मानव संसाधन राज्य मंत्री संघ सरकार उपेंद्र कुशवाहा के अनुसार सच तो यह है कि भारतीय न्यायपालिका परिवारवाद का सबसे बड़ा उदाहरण है, जिसमें स्वतंत्रता से लेकर अब तक 200-300 घराने ही अपने न्यायाधीश बना रहे हैं। ऐसी स्थिति में इसे न्यायपालिका कहना ही दुर्भाग्यपूर्ण है। न्यायपालिका के अन्याय रूपी दलदल की ओर इशारा भर करने के लिए कुछ न्यायाधीशों ने मीडिया के सामने आकर अपने छिपे दर्द को रोते हुए बयान किया था। खैर, राजनीतिक दल अपने राजनीतिक हितों या जाति आधारित वोट बैंक को ध्यान में रखकर आरक्षण नीतियों पर रुख अपनाते हैं, जिसे वोट बैंक की राजनीति कहा जाता है। जाति आधारित वोट की राजनीति कभी-कभी विभाजनकारी नीतियों और बयानबाजी को जन्म देती है। इस तरह से राजनीतिक दल इसके विस्तार या संशोधन की वकालत करते हैं अथवा विभिन्न आधारों पर विरोध करते हैं। नंबर तीन, जातिगत जनगणना के निहितार्थ क्या है? भारत में जनगणना का कार्य भारत के महारजिस्ट्रार एवं जनगणना आयोग के निर्देशन पर किया जाता है। इसकी आधिकारिक वेबसाइट पर अठारह से दो लेकर ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह तक की जनगणना के प्रामाणिक डाटा तथ्य उपलब्ध हैं। जनगणना एक विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र की आबादी के जनसांख्यिकी, सामाजिक और आर्थिक तथ्यों का एक व्यापक और व्यवस्थित संग्रहण है। इसका उद्देश्य जनसंख्या की विशेषताओं जैसे कि उम्र, लिंग, वैवाहिक स्थिति, शिक्षा, स्वास्थ्य, व्यवसाय, आवास, धर्म इत्यादि के बारे में विस्तृत जानकारी एकत्रित करना है। ये भारत में सामान्यतः 10 वर्ष के नियमित अंतराल पर की जाती है। जनगणना संबंधी जानकारी किसी देश की सामाजिक व आर्थिक नीतियों के निर्माण में, उनके मूल्यांकन में, संसाधनों के आवंटन में, राजनीतिक प्रतिनिधित्व के निर्धारण व बदलाव में, विधायी निकायों में निष्पक्ष और आनुपातिक प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करने में इत्यादि में सहायक होती है। तो यानी कि Caste Census का इंपोर्टेंस क्या है ये हमने जाना। जातिगत जनगणना जातीय समूह से संबंधित जातिगत तथ्यों का संग्रहण है। भारत में जाति आधारित जनगणना कराने का मुद्दा लंबा लंबे समय से बहस का विषय रहा है, जबकि सामान्य जनगणना नियमित रूप से आयोजित की जाती है। गोपनीयता, प्रतिनिधित्व और आगे ध्रुवीकरण की संभावना से संबंधित चिंताओं के कारण जातिगत तथ्यों को एकत्रित करने की वकालत को एक विवादास्पद मुद्दा बनाया जा रहा है।
एक तरफ जाति जनगणना के समर्थकों का तर्क है कि ये विभिन्न जाति समूहों की सामाजिक आर्थिक स्थितियों पर प्रामाणिक तथ्य उपलब्ध कराती है, जिनका उपयोग सामाजिक न्याय की दिशा में नीतिगत निर्णयों के बेहतर स्वरूप में लागू किया जा सकता है। दूसरी ओर विरोधी अपने निहित स्वार्थों की पूर्ति के लिए ऐसे तथ्यों के संभावित दुरुपयोग और जाति विभाजन की ओर अधिक को और अधिक मजबूत करने के नाम पर अतार्किक और व्यर्थ चिंता जता रहे हैं। ज्ञात हो कि उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी की जातिगत जनगणना अनुसूची की प्रश्नावली में कॉलम संख्या आठ पर रेस, ट्राइब या caste का उल्लेख था। कुल 18 प्रश्नों के प्रकोष्ठ या कॉलम थे। उन्नीस सौ इकतालीस की अनुसूची में तीसरा प्रकोष्ठ या कॉलम रेस, ट्राइब या caste से संबंधित था। उन्नीस सौ इकसठ में पहली बार व्यक्तिगत पंजिका की जनगणना अनुसूची पांचवें कॉलम के उपभाग सी पर केवल अनुसूचित जाति व जनजाति शब्दों का उल्लेख किया गया था। साथियों, जनगणना के साथ और उसके सवालों के साथ, प्रकोष्ठ के साथ किस तरह से सत्ताधारी ट्विस्ट बॉर्न छेड़छाड़ करता है, बदलाव करता है, इसको phule ने कलम कसाई कहा है। ये कलम कसाई को आप तथ्यों के साथ पकड़ सकते हैं, जो कि 2011 की जनगणना तक जारी रहा है। जातिगत जनगणना केवल गिनती से जुड़ा हुआ मामला नहीं है, अपितु ये भारतीय राजनीति की दिशा व दशा का निर्धारक है और यही कारण है कि ये गणना विवादास्पद बनाई गई है, है नहीं बनाई गई है। खैर जो भी हो, जातिगत जनगणना भारतीय समाज में मानवीय विकास का एक आधार है, क्योंकि कुछ जातियों ने, केवल कुछ जातियों ने विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, मीडिया, आर्थिक संसाधनों, सांस्कृतिक तंत्र और धार्मिक तंत्र पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया है, जिसे चुनौती देना असंभव सा हो गया है। ऐसी स्थिति में सभी जातियों के प्रतिनिधित्व का मूल्यांकन कर उन्हें समुचित प्रतिनिधित्व देने के लिए जातिगत जनगणना कंपलसरी यानी अनिवार्य है। नंबर चार, जातिगत जनगणना, समसामयिक राजनीति और इसके समक्ष प्रमुख चुनौतियां। यह एक पुरानी मांग है जो इस तथ्य से उत्पन्न हुई है कि उपलब्ध जातिगत आंकड़े नब्बे वर्ष पुराने हैं, जबकि जातियों को अक्सर सामाजिक न्याय, उनके प्रतिनिधित्व और कई कल्याणकारी कार्यक्रमों के लिए आधार के रूप में लिया जाता है। राजनीतिक रूप से भाजपा जाति जनगणना का विरोध करती रही है, क्योंकि सांप्रदायिक राजनीति, हिंदू राजनीति के चलते 2024 के चुनाव से पहले हिंदू बहुसंख्यक आबादी ओबीसी की गणना उसके हिंदुत्व अभियान के लिए संभावित चुनौती का डर है। परंपरागत रूप से ओबीसी वर्ग ब्राह्मण धर्म की वर्ण व्यवस्था में सबसे निचले शूद्र वर्ण से संबंधित है। कृषि अर्थव्यवस्था से जुड़े समूह या कारीगर, हस्तशिल्प या अन्य शारीरिक श्रम सेवाओं में लगे समूह के लोग इसमें शामिल हैं, जिन्हें अक्सर अनुसूचित जाति और जनजाति व अल्पसंख्यकों के साथ bahujan कहा जाता है।
1931 में आखिरी बार प्रकाशित जाति जनगणना के अनुसार अन्य पिछड़े समुदाय की आबादी देश की आबादी का बावन फ़ीसदी थी, सो यानी सौ साल पहले। 1931 से लेकर 2023 तक किसी भी राष्ट्रीय सरकार ने ओबीसी वर्ग की गिनती के लिए कोई ठोस कवायद नहीं की है। उन्नीस सौ इक्यावन से 2011 तक की प्रत्येक दशक की जनगणना में अनुसूचित जातियों व जनजातियों के सामाजिक समूहों की गणना की गई है और इनके बारे में विभिन्न क्षेत्रों, राज्य संस्थाओं, संस्थानों और शैक्षणिक निकायों में उपस्थिति की सटीक आंकड़े उपलब्ध हैं। लेकिन ओबीसी की उपस्थिति के बारे में राष्ट्रीय स्तर के कोई वैज्ञानिक व सरकारी आंकड़े उपलब्ध नहीं हैं। यदि जनगणना होती है तो भाजपा की सांप्रदायिकता, हिंदुत्व, उच्च जाति प्रभुत्व को बनाए रखने के लक्ष्यों का क्या होगा? कोविड 19 महामारी के कारण नियमित जनगणना में देरी होने के बाद अनेक राज्य सरकारों ने अपने स्तर पर जातिगत आंकड़े जुटाने के निर्णय किए हैं। फ़िलहाल बिहार में नीतीश कुमार के नेतृत्व में न्यायिक विवादों के बीच जनगणना से दूर जातिगत आंकड़े एकत्रित किए जा रहे हैं। का और ये हो भी चुकी है, उस डाटा में भी पता चल गया कि नोशन क्या बनाया गया, हकीकत क्या है। नोशन बनाया गया कि यादव बिहार में सब कुछ खा गए और हकीकत में उनको तीन से चार फ़ीसदी सब कुछ मिला हुआ है, बाकी ट्विस्ट बॉर्न caste को मिला हुआ है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने अपनी कर्नाटक रैलियों में जाति जनगणना की मांग की है। इसके साथ ही राहुल गांधी ने आरक्षण पर 50 फ़ीसदी की सीमा हटाने की मांग करते हुए पीएम मोदी को 2011 की जाति आधारित जनगणना के आंकड़े सार्वजनिक करने की मांग की है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने पीएम मोदी को पत्र लिखकर तत्काल जनगणना कराने की मांग की है। इसी तरह से तमिलनाडु की एम के स्टालिन सरकार ने राज्य विधानसभा केंद्र से दशक की जनगणना के साथ साथ व्यापक जाति जनगणना कराने की मांग की है। महाराष्ट्र विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष अजित पवार ने भी इसकी मांग की है। उसने माना है कि बीजेपी शिवसेना सरकार को बिहार जैसा जाति सर्वेक्षण कराना चाहिए। पिछले साल एनसीपी अध्यक्ष सरकार पवार ने भी सामाजिक समानता सुनिश्चित करने के लिए इसे जरूरी बताते हुए इसकी मांग की है। लेकिन दूसरी ओर भाजपा को समय समय पर यह एहसास होता है कि कट्टर हिंदुत्व प्रचार केवल आंशिक सफलता लाता है और निचली जाति समूहों को शामिल किए बिना पार्टी के लिए बड़ी चुनावी जीत हासिल करना मुश्किल है। जातिगत जनगणना से बचना और अपने उच्च जाति प्रभुत्व को बनाए रखना इस दल के लिए बड़ी चुनौती है, जिसका सामना करने के लिए उसने विभाजन करो और शासन करो की नीति के अनुपालना में मुख्य रूप से निचले ओबीसी समूह जैसे कि उत्तर प्रदेश और बिहार में गैर यादव जातियां, इनको शामिल करने के लिए सांस्कृतिक रणनीति और घटनाओं को अंजाम दिया है। यह आरोप लगाते हुए कि सामाजिक न्याय की राजनीति से केवल कुछ प्रमुख जातियों को लाभ हुआ, भाजपा ने घोषणा की है कि हिंदुत्व की राजनीति के तहत सबसे निचले जाति समूहों को सत्ता हलकों में पर्याप्त प्रतिनिधित्व दिया जाएगा और उनके सशक्तिकरण के लिए विशेष कल्याणकारी नीतियां लागू की जाएंगी और एक सम्मानजनक सामाजिक स्थान सुनिश्चित किया जाएगा।
ज्ञात रहे कि संघ सूची का विषय है जातिगत जनगणना, जो कि केंद्रीय सरकार के अधीन आता है और केंद्र सरकार ने इसे प्रशासनिक रूप से दुर्लभतम एवं आर्थिक रूप से बोझिल मानकर इससे बचने की कोशिश की है। इसके बाद से अनेक राज्य सरकारों ने अपने स्तर पर भिन्न तरीके से जातिगत आंकड़े जुटाने के निर्णय किए हैं अथवा कुछ ने कार्य आरंभ कर दिया, जिसमें बिहार सरकार का सबसे अधिक चर्चित नाम है। अब सवाल ये खड़ा होता है कि यदि संघ सरकार कार्य नहीं करती और राज्य सरकारें अपने स्तर पर इसे अंजाम देती हैं तो उसकी क्या वैधता रहेगी। यानी कि जैसे बिहार में जातिगत जनगणना की गई और उसके हिसाब से जाति को प्रतिनिधित्व देने का निर्णय भी किया गया, परंतु हाल ही में न्यायालय के द्वारा इसे चुनौती दी गई और एक तरह से कह रह सकते हैं कि न्यायपालिका इस सामाजिक न्याय में सबसे बड़ा बैरियर साबित होगी। तो क्या किया जाएगा? क्या उसे न्यायालय में चुनौती नहीं दी जाएगी अथवा उसे मानने के लिए संघ सरकार बाध्य होगी अथवा राज्य सरकार अपने स्तर पर जनसंख्या के अनुपात में पिछड़े वर्ग की जातियों के लिए प्रतिनिधित्व में राज्य स्तर पर बढ़ोतरी करेगी, इसे न्यायपालिका में चुनौती दी जाएगी, तो क्या संघ सरकार उसके लिए पक्ष में निर्णय करेगी? देखने वाली बात है। कुल मिलाकर सभी बड़ी प्रशासनिक एवं न्यायिक चुनौती हैं जिसका सामना कैसे किया जाएगा। ये सभी सवाल समसामयिक जातिगत जनगणना और राजनीति के बीच जातिगत जनगणना के सहारे स्थापित होने वाली सामाजिक न्याय की धारणा के समक्ष अनिश्चितता की स्थिति को उत्पन्न कर रहे हैं। जो भी भारत की दलगत राजनीति और उसमें भी विशेषकर उच्च जातीय हिंदू राजनीति के आधिपत्य को तोड़ना बड़ा मुश्किल होता जा रहा है। एक राजनीति विज्ञानी के रूप में कहें तो भारतीय लोकतंत्र की लोकतांत्रिकरण की प्रक्रिया धरातल पर लागू होने में आज़ादी के छिहत्तर साल बाद भी एक स्वप्न लग रही है। सामाजिक न्याय को सबके लिए लागू करने का ध्येय सत्ता दलगत राजनीति की बलिवेदी पर न्योछावर हो गया है। कंक्लूडिंग रिमार्क्स, निष्कर्ष। जाति सदैव भारतीय लोकतंत्र का एक आंतरिक व निर्धारक घटक रही है और रहेगी। भारतीय संविधान में कुछ संविधान निर्माताओं के द्वारा जिन्होंने भारत के सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्रों पर हिंदू जाति व्यवस्था के भयानक प्रभाव को देखा था, उन्होंने इसके बजाय भारत के नागरिकों के लिए एक आधुनिक राष्ट्रवादी पहचान बनाने का फैसला किया। हालाँकि संविधान लागू होने के तिहत्तर साल बाद भी भारत उच्च जाति, उच्च हिंदू जाति की पहचान से जुड़ी शक्तियों और विशेषाधिकारों का लोकतांत्रिकरण करने में पूर्णतया असफल रहा है। पारंपरिक सामाजिक अभिजात वर्ग के पास आज संविधान के लागू होने के सात दशकों के बाद न केवल राजनीतिक शक्तियाँ बनी हुई हैं, अपितु आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक क्षेत्रों में प्रमुख परिसंपत्तियों पर भी उसी का पूर्ण नियंत्रण है। आज हमारा लोकतंत्र लोकतंत्र न होकर केवल ब्राह्मण तंत्र या अल्पतंत्र बनकर रह गया है। सामाजिक रूप से हाशिए पर रहने वाले समुदाय सत्ता के गलियारों से दूर हैं और केवल राज्य की कल्याण नीतियों के निष्क्रिय प्राप्तकर्ता और भारतीय अल्पतंत्र के वोट बैंक के रूप में परजीवी बने हुए हैं। भारतीय लोकतंत्र का पुनर्जीवित करने का एकमात्र रास्ता जातिगत जनगणना करना और उसके अनुरूप मुख्य धारा से दूरस्थ जातीय समुदायों को समुचित प्रतिनिधित्व प्रदान करना है। इस तरह से निष्कर्ष के रूप में कहें तो जब जाति ही भारतीय राजनीति का आधार बन चुका है तो सभी जातियों की गिनती करना भी इसी राजनीति का हिस्सा होना चाहिए। ये था साथियों मेरा आलेख bahujan साहित्य लेखक कैलाश चंद सामोता की कलम से जातिगत जनगणना और भारतीय राजनीति, निहितार्थ और चुनौतियाँ। मुझे विश्वास है कि इस आलेख को चलचित्र के माध्यम से पढ़ने सुनने वालों को, देखने वालों को सच्चाई का एहसास होगा और सामाजिक न्याय की इस श्रृंखला में वो अपना आंशिक या भले ही जितना हो सके योगदान देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।